हेलो गाइज, मैं उन सभी स्टूडेंट को बताना चाहूँगा जो कि अभी अभी इंटरमीडिएट यानी कि ट्वेल्थ पास की हैं और वे आगे की पढ़ाई करने के लिए यानी कि बीए, बीएससी, बीकॉम या फिर वोकेशनल कोर्स की पढ़ाई करने के लिए Ranchi women's College Ranchi में अपना एडमिशन कराना चाहते हैं, तो उन लोगों का एडमिशन फॉर्म जारी कर दिया गया है। तो चलिए हम लोग इस वीडियो में जानेंगे कि कब से कब तक आप लोग एडमिशन फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। और आप लोग कॉलेज में फर्स्ट फर्स्ट बार एडमिशन लेंगे तो आप लोगों को पता नहीं होगा कि कहाँ पर से आप लोगों को एडमिशन फॉर्म अप्लाई करना है, वो कौन सा वेबसाइट है जहाँ पर जा करके आप लोगों को एडमिशन फॉर्म अप्लाई करना है। तो ये सारा जानकारी हम लोग इस वीडियो में जानने वाले हैं। और बहुत लोगों को ये भी डाउट होगा कि सीयूईटी क्या हम एग्ज़ाम दिए हैं तो क्या ये फॉर्म भरना ज़रूरी है। तो आप लोग को मैं बता दूं, सीयूईटी के एग्ज़ाम देने से सिर्फ झारखंड के किसी भी कॉलेज में या फिर किसी भी यूनिवर्सिटी में एडमिशन नहीं होने वाला है। जब तक आप लोग ये फॉर्म अप्लाई नहीं कीजिएगा तब तक आपका कॉलेज में Merit list जारी नहीं किया जाएगा, ठीक है। तो आप लोगों को ये फॉर्म अप्लाई करना जरूरी है। तो चलिए हम लोग जानेंगे कि ये कौन सा फॉर्म है, कहाँ पर से अप्लाई करना है और किस तरह से अप्लाई करना है। तो आप लोग देख रहे हैं यूट्यूब चैनल ऑनलाइन विकास। जो लोग भी चैनल पर नए आए हैं, अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबा करके रखिए। जब आप लोग एडमिशन फॉर्म अप्लाई करने के लिए Ranchi women's College Ranchi के ऑफिशियल वेबसाइट में आएंगे तो यहाँ पर कहीं पे भी आप लोगों को एडमिशन फॉर्म अप्लाई करने के लिए नहीं दिखेगा, ठीक है। तो कहाँ पर से अप्लाई करना है एडमिशन फॉर्म, तो ध्यान से देखिएगा। जब आप लोग एडमिशन फॉर्म अप्लाई करने के लिए वेबसाइट खोलेंगे तो यहाँ पर देखने के लिए मिलेगा admission in vocational course UG session 2024 to 2027, यानी कि यहाँ पर तीन साल का वोकेशनल कोर्स होने वाला है, जिसके लिए एडमिशन नोटिस जारी कर दिया गया है। इसका भी अप्लाई हो रहा है। और आप लोग अगर बीए, बीएससी, बीकॉम के लिए अप्लाई करना चाहते हैं तो उससे आगे नोटिस दिया हुआ है, notice for UG admission 2024 to 2028 session admission going on Chancellor portal लिखा हुआ है। तो इसी पे आप लोगों को टच कर देना है। जैसे ही टच कीजिएगा तो आप लोगों को चांसलर पोर्टल पे रिडायरेक्ट करके ले जाएगा, ठीक है। आप लोग डायरेक्ट भी यहाँ पे आ सकते हैं, जिसके लिए मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे दिया हूँ कि एडमिशन फॉर्म अप्लाई करके, ठीक है। तो यहीं पर आने के बाद आप लोगों को एडमिशन फॉर्म अप्लाई करना है। और हम लोगों को ये भी जानना है कि कब कब तक आप लोग एडमिशन फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। तो उसके लिए चलिए नोटिस देख लेते हैं यहाँ पे। तो यहाँ पर देखिएगा तो रांची यूनिवर्सिटी देखने के लिए मिल जाएगा दूसरे नंबर में, यानी कि आरयू यानी कि रांची यूनिवर्सिटी। तो जो Ranchi women's College Ranchi है वो रांची यूनिवर्सिटी के अंडर में आते हैं, यानी कि उसका जो एग्ज़ाम लेता है वो रांची यूनिवर्सिटी एग्ज़ाम लेता है, तो एडमिशन भी वही लेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर रांची यूनिवर्सिटी का डेट देखेंगे तो देख पा रहे होंगे दस पाँच दो हज़ार चौबीस से लेकर के तीस पाँच दो हज़ार चौबीस तक आप लोग फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। यानी Ranchi women's College Ranchi के लिए कब से कब तक फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं, तो दस पाँच दो हज़ार चौबीस से लेकर के तीस पाँच दो हज़ार चौबीस तक under graduate application form apply कर सकते हैं। तो आप लोग डेट देख लिए कि कब से कब तक अप्लाई कर सकते हैं। और चलिए आप लोग को मैं क्लियर कर दूं कि एडमिशन किस तरह से होगा, एडमिशन प्रोसेस भी मैं आप लोग को बता देता हूं, क्योंकि बहुत लोग सीयूईटी का एग्ज़ाम दिए हैं और ये फॉर्म भी भरेंगे, ठीक है। और नहीं भरते हैं तो उन लोगों के एडमिशन भी नहीं होने वाला है। तो ध्यान रखिएगा, सीयूटी का एग्ज़ाम दिए हैं, फॉर्म भरे हैं, लेकिन भी आप लोगों को चांसलर पोर्टल पे फॉर्म को अप्लाई करना होगा। तो एडमिशन प्रोसेस ये होगा कि जब आप सीयूटी का एग्ज़ाम दिए हैं, जैसे ही सीयूटी का मार्क्स आ जाता है तो आप लोगों को इसी वेबसाइट पे आना है और जो भी आप फॉर्म अप्लाई किए रहेंगे तो उसको यहाँ पर अपलोड करेंगे, ठीक है, यानी कि मार्क्स को अपडेट कर देंगे। और जब एडमिशन होगा तो सबसे पहले जिन लोगों का सीयूटी स्कोर रहेगा, सीयूटी का मार्क्स रहेगा, उन लोगों का सबसे पहले एडमिशन होगा। उसके बाद विदाउट सीयूटी वालों का होगा, ठीक है। यहाँ पर दोनों का एडमिशन होने वाला है, इसीलिए सीयूटी का फर्स्ट, उसके बाद सेकंड प्रेफरेंस दिया जाएगा विदाउट सीयूटी, जिसका सीयूटी नहीं है, सीयूटी एग्जाम नहीं दिए हैं। तो फॉर्म किस तरह से अप्लाई करना है ये भी देखिए। तो यहाँ पर फॉर्म अप्लाई करने के लिए सबसे पहले आप लोगों को यूजर आईडी बनाना है, क्योंकि यहाँ पर यूजर आईडी मांगा जा रहा है। देख पा रहे हो, लॉगिन सेक्शन स्टूडेंट ओनली। तो यहाँ पे यूजर आईडी कहाँ पर से बनता है, तो उसके लिए नीचे आएंगे तो यहाँ पर ध्यान दीजिएगा, don't have an account sign up लिखा हुआ है, तो इसी पे टच कीजिएगा। जैसे ही इस, इस पे टच करते हैं तो आप लोगों के सामने एक फॉर्म खुल करके आता है जो कि साइन अप वाला फॉर्म रहता है, स्टूडेंट साइन अप, देख पा रहे होंगे। यहाँ पर आप लोगों को क्या क्या भरना है तो देखिएगा, तो फुल नेम लिखना है, ईमेल आईडी डालना है और यहाँ पे एक यूजर आईडी बनाना, यूजर नेम बनाना है, जिससे कि आप लॉगिन करेंगे चांसलर पोर्टल में, ठीक है। इसके बाद नीचे में मोबाइल नंबर डालना है, पासवर्ड क्रिएट करना है। पासवर्ड में क्या होना चाहिए कि नंबर भी होना चाहिए, लेटर भी होना चाहिए और स्पेशल कैरेक्टर भी होना चाहिए। उसके बाद यहाँ पर जो कैप्चा दिया गया है उसको यहाँ पर डाल करके साइन अप पे टच करके साइन अप कर दीजिएगा, आपका लॉगिन आईडी बनके तैयार हो जाएगा। लॉगिन आईडी बनने के बाद आप लोगों को यहाँ पर आकर के लॉगिन करना है, ठीक है। लॉगिन कहाँ पर करना है, यहाँ पर यूज़र आईडी जो बनाए रहेंगे उसको डालेंगे यूज़र नेम में और यहाँ पे पासवर्ड डालेंगे और यहाँ पे जो कैप्चा दिख रहा है उसको यहाँ पर इंटर करके लॉगिन करेंगे तो आपका लॉगिन आईडी लॉगिन हो जाएगा। उसके बाद आप लोग फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। अगर आप लोग जानना चाहते हैं कि फॉर्म किस तरह से अप्लाई किया जाता है वो भी मोबाइल फ़ोन से, तो उसके लिए मैं एक स्पेशल वीडियो बना दिया हूँ। उस वीडियो के लिंक इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है, तो वहां पर जा कर के आप लोग देख सकते हैं और ख़ुद से फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। आप लोगों को कहीं जाने की ज़रूरत भी नहीं पड़ने वाली है। अगर आपके पास एटीएम कार्ड है तो पेमेंट भी कर सकते हैं। तो आप लोग जा कर के वीडियो को देखिए। और एक चीज़ बताना चाहूँगा, जो कि ये चांसलर पोर्टल देख पा रहे होंगे, जो कि झारखंड गवर्नर का ये ऑफिशियल वेबसाइट है, ठीक है। तो इसी वेबसाइट से आप लोगों को फॉर्म को अप्लाई करना है। अगर फॉर्म अप्लाई करने में कोई भी प्रॉब्लम होती है तो आप लोग कमेंट करके पूछ सकते हैं मेरे से, कहीं पे भी प्रॉब्लम होती है तो पूछिएगा, ठीक है। तो आप लोग देख रहे थे यूट्यूब चैनल ऑनलाइन विकास। जो लोग भी चैनल पे नए आए हैं, अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को दबा करके रखिएगा।